तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम टू वे स्विच की वायरिंग को समझेंगे। तो सबसे पहले ये समझते हैं कि टू वे स्विच क्या होता है और इसका क्या यूज है फ्रेंड्स। तो टू वे स्विच का यूज ज़्यादातर हमारे घरों में सीढ़ियों के पास किया जाता है। इससे क्या होता है फ्रेंड्स, टू वे स्विच का मतलब है कि अगर एक ही लाइट या fan को अगर हम दो जगह से चालू या बंद करना चाहते हैं तो उस उस समय हमें टू वे स्विच की ज़रूरत होती है फ्रेंड्स। तो ये सीढ़ियों पे यूज होता है, घरों में भी हम यूज करते हैं लाइट और पंखे के लिए। अगर एक ही रूम में दो तीन जगह बोर्ड, दो बोर्ड लगे हुए हैं, बड़ा रूम है तो, तो हम एक जगह से मान लो fan को चालू कर दिया, दूसरी जगह पहुँचे तो हमें वहाँ से अगर बंद करना है तो वहाँ से बंद कर सकते हैं। तो इसके लिए हमें टू वे स्विच की आवश्यकता होती है। इस वीडियो में हम टू वे स्विच की वायरिंग fan और लाइट दोनों के लिए समझेंगे। देखिए, टू वे स्विच की वायरिंग हम fan regulator के साथ कैसे करते हैं ये भी समझेंगे। एक ही बोर्ड में अगर एक से ज़्यादा टू वे स्विच लगे हुए हैं तो उसमें इसका कनेक्शन कैसे करना है ये भी समझेंगे। टू वे स्विच जो होता है वो हमारे नॉर्मल स्विच से थोड़ा सा अलग होता है। नॉर्मल स्विच में दो ही पॉइंट्स होते हैं, लेकिन टू वे स्विच में थ्री पॉइंट्स होते हैं। नॉर्मल स्विच होता है अगर ओपन कंडीशन में हो, ऑफ के कंडीशन में हो तो हमारा दोनों कॉन्टेक्ट ओपन होते हैं, लेकिन टू वे स्विच में कंडीशन थोड़ा अलग होता है, उसको समझते हैं। इसमें देखिए बीच वाला पॉइंट जो होता है कॉमन होता है और ऊपर दो और नीचे वाला पॉइंट एल वन एल टू होता है। तो पहला पोजीशन ये, अगर ये पोजीशन में है जब ऊपर की तरफ दबा हुआ है स्विच तो हमारा कॉन्टेक्ट जो है कॉमन और एल वन पॉइंट पे क्लोज रहता है और नीचे वाला ओपन रहता है। लेकिन दूसरा पोजीशन में अगर स्विच हम दबा देते हैं नीचे की तरफ तो कॉमन और एल टू कॉन्टेक्ट में आ जाते हैं और एल वन ओपन रहता है फ्रेंड्स। तो अब इसकी वायरिंग को हम करके दिखाते हैं, फिर आपको ईजिली समझ में आ जाएगा ये चीज़। तो देखिए यहाँ पे हमने दो स्विच लिया है और एक लाइट लिया है। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि दोनों स्विच के ऊपर और नीचे वाले जो पॉइंट है वो आपस में दो वायर से कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद क्या करेंगे, जो भी स्विच हमारे पावर के नज़दीक होगा उससे हम बीच वाले पॉइंट से फेज का वायर दे देंगे पावर को, और उसके बाद दूसरे स्विच से बीच वाले पॉइंट से हम लाइट को कनेक्शन दे देंगे एक पॉइंट, और न्यूट्रल क्या करेंगे, लाइट को हम डायरेक्ट दे देंगे फ्रेंड्स। तो ईजिली इस तरीके से हम इसकी वायरिंग कर सकते हैं। तो इस कंडीशन में क्या होगा फ्रेंड्स, दोनों स्विच ऊपर की तरफ से दबा हुआ है, मतलब कि हमारा जो दोनों स्विच का पोजीशन है इस तरीके से है, कॉमन और ऊपर वाला पॉइंट कनेक्टेड है। तो अभी इस कंडीशन में लाइट हमारा ऑन रहेगा। तो अभी लाइट ऑन कैसे, इसको अभी फेज वायरिंग दिखाया तो देखिए यहाँ से फेज का वायर जो है पहले स्विच में आता है, पहले स्विच से होते हुए दूसरे स्विच में जाता है, दूसरे स्विच से होते हुए लाइट पे चला जाता है। तो इस तरीके से लाइट ऑन हो जाता है। तो अगर, लेकिन इसमें से कोई भी स्विच अगर हम ऑन कर देंगे, नीचे की तरफ दबा देंगे तो लाइट हमारा बंद हो जाएगा। लेकिन फिर जब दूसरे स्विच को भी हम नीचे की तरफ दबा देंगे तो दोनों स्विच नीचे की तरफ हो जाएंगे, तो फिर, फिर लाइट हमारा ऑन हो जाएगा। तो इस तरीके से हम दोनों स्विच की मदद से हम एक ही लाइट को और ऑन और ऑफ कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स अब हम समझते हैं कि एक ही बोर्ड में हमारा fan और light दोनों का टू वे स्विच लगा हुआ और regulator के साथ कनेक्शन करना है तो वो कैसे करना है। तो फ्रेंड्स ये हमारा एक रूम है जिसमें दो हमारा बोर्ड लगा हुआ और एक fan और एक light है, लेकिन दोनों fan और light को हमें दोनों बोर्ड से ऑपरेट करना है। तो कैसे करना है, देखिए दोनों हमारे बोर्ड में दो टू वे स्विच लिए हमने fan और light के लिए, तो और एक में regulator रखा हुआ है एक बोर्ड में, उस regulator के साथ भी कनेक्शन करेंगे fan का। तो सबसे पहले क्या करेंगे फ्रेंड्स, हम अपने एमसीबी को फेज न्यूट्रल दिया इनपुट, और एमसीबी से न्यूट्रल को आउट करके हमने fan और light को डायरेक्ट न्यूट्रल दे दिया। एमसीबी से फेज का वायर उठाया हमने और हमारे एक बोर्ड में हमारे कॉमन पॉइंट को, दोनों स्विच के कॉमन पॉइंट को दे दिए सप्लाई, और दूसरे बोर्ड से आ, light वाला वायर उठा के हमने बीच वाले पॉइंट से light को दे दिया, और fan वाले स्विच से बीच वाले पॉइंट से वायर उठा के एक regulator के एक वायर को दिया, और regulator के दूसरे वायर से हमने एक वायर उठा के ये हमने fan को दे दिया। तो इस तरीके से regulator के साथ इसका कनेक्शन कंप्लीट हो गया फ्रेंड्स। अब क्या करते हैं फ्रेंड्स, दोनों बोर्ड में fan का जो स्विच है उसके दोनों ऊपर वाले पॉइंट को एक वायर से कनेक्ट कर दिया हमने ब्राउन वायर से, और फिर सेम दोनों fan के स्विच के नीचे वाले दोनों पॉइंट को एक वायर से कनेक्ट कर दिया हमने। तो fan की हमारी टू वे स्विच की वायरिंग कंप्लीट हो गई। अब सेम यही चीज़ light के स्विच के साथ भी करना है। light के स्विच के दोनों पॉइंट ऊपर वाले पॉइंट को आपस में कनेक्ट कर देंगे एक वायर से, और इसी तरह नीचे वाले दोनों पॉइंट को भी fan के स्विच के आपस में कनेक्ट कर देंगे। तो इस तरीके से हमारे light के स्विच की वायरिंग भी कंप्लीट हो गई फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स इन दोनों बोर्ड में हमारे टू वे स्विच की वायरिंग कंप्लीट हो गई है। अब दोनों बोर्ड में जो हमारा थ्री पिन सॉकेट है और एक स्विच है उसके लिए उन दोनों का कनेक्शन कर देते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि न्यूट्रल का वायर जो है दोनों सॉकेट के न्यूट्रल वाले पॉइंट पे कनेक्ट कर देंगे। अब न्यूट्रल दोनों तरफ कनेक्ट कर दिया हमने डायरेक्ट। अब स्विच के एक पॉइंट को फेज डायरेक्ट दे दिया और दूसरे पॉइंट से हमने सॉकेट के दूसरे पॉइंट पर कनेक्शन दे दिया। सेम यही इसी तरीके से फेज का वायर डायरेक्ट दूसरे स्विच के एक पॉइंट को दिया और वहाँ से एक वायर उठा के दूसरे पॉइंट को दे दिया। तो इस तरीके से दोनों सॉकेट की वायरिंग भी कंप्लीट हो गई फ्रेंड। तो अब आप समझ गए होंगे कि हमारे टू वे स्विच की वायरिंग कैसे करते हैं fan और light के लिए एक साथ regulator के साथ, और साथ में अगर स्विच सॉकेट भी लगे हों उनके साथ भी नॉर्मल स्विच, तो उनकी वायरिंग कैसे करते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें जरूर बताइए कमेंट सेक्शन में। अगर इस वीडियो से रिगार्डिंग कोई कन्फ्यूजन है तो अभी आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए ऐसी बहुत सारी वीडियोज़ देखने के लिए। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।